ये देखो ओले गिरने लगे चोटे चोटे अब आज सुबह ये देखो कितने चोटे-चोटे हैं ये देखो ओले गिर रहे हैं लेकिन गिर रहे हैं ना तो फैंस अभी तो बारिज ने हो रहे थी लेकि न फोले भी गिरने लगें और यह देखो यह भी बारिज से बच्च के आ गई हैं और कहरी है कि कुछ नहीं है पिसानों के गेहू हैं खेत में तो इस ताइम ही बारिज बहुत लुक्सान करने वाली है ना बहुत ज़्यादा इसके निच्चे हम बैठे हैं और यह लेको यह क्या तुम सोया काटके लाई हो अच्छा कहां बोया है तुमने सोया मकान के उधर क्या कह रही हो क्या करें है जैसे ही तेज हवा के साथ बारिस हमारे उपर आई है ना इधर से हवा चल रही है तो हवा के साथ बारिस आजित करें हो क्या करें यार गाईस गाईस बताओ काव्या क्या करें हैं तिलक लगाती है सो लगाती है बिंदी भी इतनी बड़ी लगा के आती है ये बिंदा क्यों लगाती हो तुम छोटी सी लगाया करो ये और सिमरन ये दोनों मिलके ही बनाती रहती है ये सब सुबह सुबह भी और साम को भी पिछले 15 मट से ह हम यहां पर बैठे हैं और बारिस बंद नहीं हुई है कम हुई है तो चल रहे हैं नहीं तो पता चलेगा फिर और तेज आ जाएगी चले काव्या चलो प्रेंट सामके बज़ गया है पांच और जैसा कि आप मुझे देख रहे हैं मैं तयार होगी हूं कि मुझे था काम मार्के सब यह कर दिया पेट और फुल नींद आने लग और फिर सर्जी चर्ची कह भंगी ओंऊ के लिए लोसी टिया से रजिस्टर हैं मुझे मुझे बहुत सारा काम मुझे इतना सारा है मौर्केट में तो आज खानावाना होनेवाला नहीं है तो आज ऐसे होने जी काव जी य घूले राजा जी this यह का हुई रहो, कुछ नहीं हो न तो बहु देख रहे थे, का देख रहे थे, हेलिकोप्टर वीडियो, हाँ, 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 केट दोनों की, डवाई जीर की ज़िक जा रही थी खेत में डेमो हो रहे, क्या हो रहा? डेमो डेमो क्या होता है आलू की खेत में क्या केते हैं वो लग गया था कीड़ा तो उसमें हरी लड़की ना दवाई डाल रहाए थे हेलिकॉपर से तो उसे देखके तुम्हें इतनी हसी आरी दोनों को कि तुम दोनों लेटो अपना हाई ही कुरा हम जा रहे अपना काम करें ना हमकरी भी जुत है तुम्हें फिये ऽिद्सेल के हाएँ व्यां के विवारमगी जा सट आया जंद कीजिए ड़की में डरत खना तुम्हें इसओंटिह व्यावर्या था फुल्सेश्थ धी ना रव बरत पनायों काम हम हम इस स्ट्वाप के दर स्वार दंद काम TikTok कि देखो हमकुर ने घोल लिया था निर्मा और उससे कितना साफ हो गया है पंखा पंखडी बहुत साफ हो गयी और यहां भी अंदर सोभी सखाई देखो बिल्कुछ साफ हो गया है कि दम चमग गया ऐसे लग रहा जैसे नया ही आया हूँ अब इस अंकूर की मजए से हमारा टीवी एक साल से नहीं चला है ऐसे ही रखा वो रखी ए च्छतरी और यह है हमारी देखने वाली और यह है टीवी को अध करवाने वाला एक साल हो गया एक साल हो गया तीन साल हो गई मेरे बच्चे ने घाप उड़ जाता है तो देख लेता है देखने को मिलता ही नहीं उसे तो यह देखो हमारा पंखा बिल्कुल चमग गया नया हो गया अंकूर तो फ्रेंड्स पंखा सही करने आ गया था अंकूर वो सब ठीठा करवा के रख दिया है साफ सुथरा करवा के और यह देखो कान में पहन लिए मैंने जुंके और यह और अब जारियू में एक दो वीडियो बनाने इंस्ट्राग्राम के लिए इन दोनों के पास में बैटके न चाहे तो ब्लॉग बना लो चाहे कुछ भी बना लो दोनों की दोनों इतना सोर मचाती है यह वस पूछो मत अब यह वह कौन से नाम सुना रही थी तुम मुझे रास्ते में बोडी लोशन नाम सुनाओ हां सुनो फैर जोर से सुनाओ है पौन से नाम है यह बोडी लोशन वाले कल अंड मोर्म बादम मेंन तक हम लुग पता है कल लुगो ने बुलाब जामून डाला आखों में ओंडोनों की आखों में इतना लगा ओंध ह 행क अखों में पर शुम लुग लेट गये पर इंच क्वाब आव गुलाब जामून उडाला अंखों में अरने में अब सुनो तो अब वो बोडिको सुन के नाम तो सुनो अब हैड पिंगर गुटने गुटने लेग आखे अपे सुनां दो उसे आईज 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 गोट को और क्या कहते हैं इंगलिस में लिप्स तो लिप्स बताओ ना लिप्स या बोडिलोशन की नाम आदे हिंदी में आदे हो और समने चलेंगे तो आज प्रेंट्स पता रहे थी तो इसने का मम्मी मैं आपसे कुछ बात करू तो मैं कहां बेटा बात करो तो कहने लगी कि वन्टू सुनाओ मन कहां सुना लो तो करी अच्छा रहने दो मम्मी आज मैं आपको बोडी लोशन वाले नाम सुनाती मन का बोडी लोशन मन का हां सुनाओ मन का बोडी लोशन वाले नाम सुनाओ मम्मी रास्ते भर यह सुनाती आए आधे हिंदी में आधे इंग्लिस वालत जो इसे इंग्लिस सीटी हुई है वो तो इंग्लिस में बता रही थी और बाकी जिसकी नहीं पता उसे जैसा घुट ने हुआ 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 है हुआ हुआ है